हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। तो आइए आज हम लोग SSC, CGL और CHSL इन दोनों ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से english grammar का एक नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं adjective. अब adjective को हम लोग कैसे पढ़ेंगे, adjective के किन किन पॉइंट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, इन सभी चीज़ों पे हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन इसको हम लोग पढ़ेंगे कैसे, तो बिल्कुल उसी स्टाइल में पढ़ेंगे, उसी अंदाज में पढ़ेंगे जैसे इसके पहले के ग्रामर्स के टॉपिक्स को हम लोगों ने पढ़ा है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझ पा रहे हैं, एकदम जीरो लेवल से, एकदम basic level से जहाँ तक हो सके वहाँ से हम लोग एकदम बॉटम लेवल से चलने का प्रयास करेंगे और हम आपको पूरे एडवांस लेवल तक लेकर चलेंगे। अपने इस वीडियो सेशन में adjective के जितने भी वीडियो सेशन हम लोग देखेंगे, उन सारे वीडियो सेशंस में हम सब लोग adjective के उन सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे जिससे आपके SSC में क्वेश्चन देखे जाते हैं, पूछे जाते हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे। ठीक है, तो adjective की शुरुआत हम एकदम basic level से करेंगे, एकदम बॉटम लेवल से करेंगे। आइए इस कड़ी को हम लोग फटाफट आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम आपको समझाते चले adjective को हम लोग हिंदी में क्या कहते थे। तो adjective को हम लोग हिंदी में कहते थे, समझते थे विशेषण। ठीक है, अभी भी आप डिक्शनरी में देखेंगे adjective का हिंदी मीनिंग क्या होता है, तो हिंदी मीनिंग हम लोग को बताया जाता है विशेषण। और हिंदी ग्रामर में हम लोगों को विशेषण कैसे पढ़ाया गया भाई, तो हिंदी ग्रामर में हम लोगों को विशेषण में बताया गया था कि ये एक ऐसा शब्द होता है जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है। english grammar की बात करते हैं, english grammar में हम लोग को क्या सिखाया गया था, तो वहां पे हम लोगों को डेफिनेशन के तौर पर पढ़ने को मिला था, it is a word that is adjective is a word which qualifies a noun और अ प्रोनाउन। और सबसे बड़ी विडंबना की बात हम सबों के साथ ये होती है कि english grammar को भी हम लोगों को हिंदी ग्रामर से रिलेट करके पढ़ाया जाता है। अब ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि आप जो जानते हैं उसके माध्यम से नई चीज़ों को सीख सके, समझ सके, या नई चीज़ों को उसके माध्यम से सीखना समझना आसान होता है, इसलिए भी ऐसा किया जाता है। और आगे चलकर हम लोगों का जो परसेप्शन है, हमारा जो माइंडसेट है, अवधारणा है, हम सबों का वो ऐसा बन जाता है कि हम लोग english grammar को हिंदी के माध्यम से समझना शुरू करते हैं। ठीक है दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि आप सबों के साथ थोड़ी सी और समस्या होती है। क्या समस्या होती है, तो ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश वीक है या जो हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं, उन सबों के मन में एक डिज़ायर है, या ऐसे उन सभी बच्चों में से ज़्यादातर बच्चों का एक आदत बन चुका होता है आप इंग्लिश कभी भी कहीं भी किसी भी सोर्स से पढ़ते हैं, उसको आप हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ना चाहते हैं और ये आपकी जो आदत है एग्ज़ाम में जाकर आपका बिल्कुल ही साथ नहीं देती। ये एग्ज़ाम में जाकर आपके साथ बिल्कुल बेवफाई कर जाती है, ठीक है। क्योंकि आपके एग्ज़ाम में आप जरा याद करके देखिए, आप यदि किसी भी एग्ज़ाम में कभी भी अपीयर हुए हों कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में, आप जरा ध्यान दीजिए, यदि उसमें इंग्लिश का क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में दिखाई पड़ता है, क्या आपके पास इतना टाइम होता है कि आप उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके समझ सकें, हिंदी में ट्रांसलेट करके आप उसको सॉल्व कर सकें? तो अब आपका आंसर आता है नहीं सर, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है। तो आप में से कुछ बच्चों के साथ ऐसी प्रॉब्लम जा सकती है, चूँकि हम जो यहाँ पे पढ़ाते हैं आपको क्वेश्चन लगाना सिखाते हैं, बिल्कुल प्रैग्मेटिक तरीके से, व्यवहारिक तरीके से आपको लगाना सिखाते हैं। आप देखेंगे कि सभी चैप्टर्स में कुछ ही क्वेश्चन ऐसे होते हैं, दैट इज हम लोग बात करें तो 99% क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होते हैं और सिर्फ कॉन्सेप्ट का यूज़ करने से वो बन जाते हैं। 1% क्वेश्चन आपके सेंस बेस्ड होते हैं, उसको बनाने के लिए आपको वर्ड का मीनिंग आना चाहिए, या कई बार उस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको हिंदी में ट्रांसलेट करना पड़ सकता है। अदरवाइज बाकी सारे क्वेश्चन आप बिना हिंदी में ट्रांसलेट किए आसान तरीके से बना के निकल सकते हैं और आप अपने आप को एसएससी में सेलेक्ट करवा सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसी तरीके से पढ़ेंगे। आइए अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये जो adjective का डेफिनेशन हम सबों ने पढ़ा था, उसका एग्जाम्पल यदि आपसे पूछा जाए, या आप सबों ने, हम सबों ने जो बचपन से पढ़ा था उसमें यदि adjective पूछा जाए, कुछ adjective के एग्जाम्पल दे दीजिए, तो आप में से ज़्यादातर बच्चों का माइंडसेट ये बना होता है जैसे गुड, बैड, टॉल, थिक वगैरह वगैरह, ठीक है। हम यदि आपसे पूछें कि adjective कहाँ पर सेंटेंस में दिखाई पड़ता है, कहाँ पे यूज किया जाता है, तो हम सबों को जो सिखाया गया है, हमारा आपका जो माइंडसेट बना हुआ है वो सिर्फ यही कहता है adjective एक ही जगह आ सकता है। कहाँ पे आ सकता है भाई? तो adjective आता है सिर्फ और सिर्फ नाउन के पहले। कहाँ पे आता है? तो नाउन के पहले आता है। नाउन के ठीक पहले कोई भी वर्ड यूज किया जाए तो हम लोग उसको क्या कह देंगे? तो हम लोग कह देंगे उसको adjective. जैसे बचपन से आपका पढ़ा हुआ ये जो प्यारा सा एग्जाम्पल है, हम यही से आपकी शुरुआत करते हैं adjective की। यहाँ पे हम लोग को बताया गया था कि ये बॉय क्या है, तो ये बॉय है नाउन। बॉय क्या है? तो बॉय है नाउन। बॉय क्या है? बॉय है नाउन। और ये गुड क्या था? तो गुड था adjective. ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा आप ध्यान से देखिए, यहां तक तो बातें सही है, ठीक है, लेकिन अब आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या आप कहीं भी किसी भी सोर्स से इंग्लिश को पढ़ना शुरू करते हैं तो आपको तीन तरीके से इंग्लिश में adjective का यूज होता हुआ दिखाई पड़ता है। तीनों तरीका कौन-कौन सा है भाई? तो सबसे पहला है अट्रीब्यूटिव, दूसरा है प्रेडिकेटिव, तीसरा है पोस्ट पॉजिटिव।
आइए इन तीनों की चर्चा हम आपके साथ करते चलें और यहीं से हम आपको धीरे धीरे एडवांस लेवल की तरफ लेकर चलेंगे। तो ये आपका बचपन से जाना पहचाना एग्जाम्पल था। अब देखिए adjective के बारे में बताया जाता है, इंग्लिश में हम लोग को पढ़ने को सीखने को मिलता है। यदि adjective का यूज नाउन के ठीक पहले दिखाई पड़े, कहाँ पे किया गया हो, नाउन के ठीक पहले यदि adjective का यूज किया जाए तो हम लोग इसी को कहते हैं अट्रीब्यूटिव। क्या कहते हैं? अट्रीब्यूटिव कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? इसी को कहते हैं अट्रीब्यूटिव adjective. क्या कहते हैं? अट्रीब्यूटिव adjective कहते हैं। अब आइए इसके बाद हम आपको सिखाते हैं कि प्रेडिकेटिव क्या होता है भाई। तो प्रेडिकेटिव तब कहते हैं जब adjective वर्ब के बाद यूज किया गया हो, जैसे शी इज इल। अब यहाँ देखिए ये इज क्या है, ये वर्ब है, ये क्या है, ये adjective है। क्या है ये? ये है adjective. अब इस टाइप का जो adjective होता है जो वर्ब के बाद दिखाई पड़ता है, इसी को हम लोग कहते हैं प्रेडिकेटिव adjective. क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं प्रेडिकेटिव adjective. ठीक है, तो यहाँ पे दो टाइप हम लोगों ने पढ़ा। तीसरा टाइप अभी बाकी है पोस्ट पॉजिटिव। पोस्ट पॉजिटिव क्या होता है भाई? तो किसी भी नाउन या प्रोनाउन के तुरंत बाद, किसी भी नाउन या प्रोनाउन के तुरंत बाद यदि adjective दिखाई पड़े या adjective का यूज किया गया हो तो इसी adjective को हम लोग कहते हैं पोस्ट पॉजिटिव। क्या कहते हैं? इसी को कहते हैं पोस्ट पॉजिटिव। अब ये क्या होता है भाई, इसका कुछ एग्जाम्पल होता है क्या सर? ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा बिल्कुल होता है, आपके एग्जाम में दिखाई पड़ता है। आप इंग्लिश में कहीं भी कुछ भी पढ़ते लिखते सुनते हैं, उन सभी जगहों पे ये आपको अपीयर होता हुआ दिखाई पड़ेगा। अब आप इसको जरा आज के बाद ध्यान देना शुरू कीजिएगा। आइए इसका भी कुछ एग्जाम्पल हम आपको देते चले। जैसे आप देखिएगा कहीं भी आपको मिलेगा anything, anything beautiful, anything, anything beautiful. अब ये देखिए, ये ब्यूटीफुल आपका बचपन से जाना पहचाना adjective है, इसमें आप में से किसी को कोई डाउट होना नहीं चाहिए। अब ये एनीथिंग क्या है भाई? आप देखिए एनीथिंग के लास्ट में क्या लगा हुआ है, T H I N G लगा हुआ है। और इसके बारे में हमने आपको जब प्रोनाउन पढ़ाया था तो प्रोनाउन में हमने आपको एक इंडिफिनिट प्रोनाउन पढ़ाया था और उसके बारे में हमने आपको बताया था कि यदि किसी भी वर्ड के लास्ट में वन, बॉडी या थिंग लगा हुआ हो, वन बॉडी या थिंग लगा हुआ हो, तो इसी को हम लोग कहते हैं इंडिफिनिट प्रोनाउन। क्या कहते हैं? इंडिफिनिट प्रोनाउन कहते हैं। बात समझ में आ गई? तो यदि आप में से कुछ बच्चों का या यदि आप में से किसी का प्रोनाउन छूट गया हो तो प्लीज़ आप प्रोनाउन को कवर कर लेंगे जाके, ठीक है। वीडियो अवेलेबल है हमारे यूट्यूब चैनल पे, प्लेलिस्ट में आप जाइएगा, आप वहाँ SSC के सेक्शन में जाइएगा और SSC के सेक्शन में जाकर प्लेलिस्ट में देखिएगा, जनरल इंग्लिश मिलेगा, उसमें प्रोनाउन को उठा के आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, सब रिकवर हो जाएगा। तो वहाँ पे इंडिफरेंट प्रोनाउन पढ़ाते समय हमने आपको बताया था कि यदि किसी वर्ड के लास्ट में थिंग लगा हो तो वो इंडिफरेंट प्रोनाउन होगा, और इसका यूज किसके लिए हम लोग करते हैं, तो इसका यूज हम लोग करते हैं नॉन लिविंग थिंग्स के लिए। किसके लिए?
नॉन लिविंग थिंग्स के लिए इसका यूज हम लोग करते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। तो अब ये क्या हो गया, तो ये हो गया प्रोनाउन। क्या हो गया ये, तो ये हो गया हमारा प्रोनाउन। और देखिए प्रोनाउन के बारे में ये इंफॉर्मेशन दे रहा है, या किसी नाउन या प्रोनाउन के बाद यदि कोई adjective आए तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं पोस्ट पॉजिटिव adjective. क्या कहते हैं, पोस्ट पॉजिटिव adjective कहते हैं। तो ये ब्यूटीफुल यहाँ पे पोस्ट पॉजिटिव adjective की तरह रोल प्ले कर रहा है, इसका यूज यहाँ पे पोस्ट पॉजिटिव adjective के रूप में किया गया है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, अब चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। देखिए हम सबों का बचपन से एक माइंडसेट बना हुआ है। क्या माइंडसेट बना हुआ है भाई? तो हम सबों का एक माइंडसेट बना हुआ है कि adjective कहाँ यूज किया जाता है, तो नाउन या प्रोनाउन के ठीक पहले। ठीक है, इस कंफ्यूजन से हम लोग यहाँ पे बाहर निकले। इसी तरीके से जैसे आप कभी गाना सुने थे, टूटेंगे सारे भ्रम धीरे धीरे, यहाँ पे देखिए आपके भ्रम जो हैं, कंफ्यूजन जो है धीरे धीरे टूट रहे हैं और आप धीरे धीरे खुद को अपग्रेड करता हुआ पा रहे हैं। ठीक है, अब देखिए इसके अलावा और कुछ कंफ्यूजन हम सबों का माइंडसेट बना हुआ है या हम लोगों का जो कंफ्यूजन है माइंड में बना हुआ है, किस तरीके से बना हुआ है, आइए इसको भी हम यहाँ पे तोड़ते चले। कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल के माध्यम से हम आपको थोड़ा सा अपडेट करते चले। जैसे बचपन से हम सबों ने जो पढ़ा था वो यही था, गुड बॉय बैड बॉय, इसी तरीके का adjective हम लोग पढ़ते आए थे और हम लोग को बताया गया था कि ये नाउन है, ये नाउन की विशेषता बता रहा है, विशेषता बता रहा है, इसलिए इसको कहते हैं हम लोग adjective. ठीक है, आप english grammar में adjective का जो डेफिनेशन पढ़ते हो वो डेफिनेशन क्या है, वो डेफिनेशन कहता है adjective is a word which qualifies a noun और a pronoun. Adjective is a word which qualifies a noun और अ प्रोनाउन। क्वालिफाई करने का मतलब उसकी विशेषता बताना नहीं होता है। आप इस बात को ठीक तरीके से समझने का प्रयास कीजिए। क्वालिफाई करने का मतलब उसकी विशेषता बताना नहीं होता है। क्वालिफाई करने का मतलब होता है उसके बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन देना। इंफॉर्मेशन अच्छा हो सकता है, बुरा हो सकता है, वो विशेषता बताने वाला इंफॉर्मेशन हो सकता है, विशेषता बताने वाला इंफॉर्मेशन नहीं भी हो सकता है। ठीक है, जैसे एक एग्जाम्पल लें, हम कहते हैं फर्स्ट बॉल। अब ये देखिए बॉल क्या है, नाउन है। इसमें आप में से किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं होगा क्योंकि ये हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। अब ये देखिए नाउन के पहले आया इसलिए ये क्या कहलाएगा, तो ये कहलाएगा adjective. अब ये देखिए ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये, ये जरा आप देखिए ये इसके बारे में कोई विशेषता बता रहा है क्या? ये जो फर्स्ट वर्ड यहाँ पे यूज किया गया है ये इस बॉल के बारे में कोई विशेषता बता रहा है? नहीं बता रहा है। ये बॉल के बारे में सिर्फ इंफॉर्मेशन दे रहा है कि बॉल का जो सीक्वेंस है वो पहला है। ठीक है, तो पहला हो, दूसरा हो, आखिरी हो। ठीक है, बात समझ में आ रही है। या हम कहें फिर आ, हम कहते हैं फाइव बॉल, फाइव बॉल्स, ये फिर से क्या है, नाउन है। अब ये देखिए, ये जो फाइव है इस बॉल की यहाँ पे विशेषता नहीं बता रहा है, बल्कि यहाँ पे बॉल की संख्या का बोध करा रहा है। तो बॉल के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, इसलिए इस फाइव को हम क्या कहेंगे, तो इसको हम कहेंगे adjective. इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे हम adjective. बात समझ में आ रही है? तो दूसरा जो आपका कंफ्यूजन था ये यहाँ पे टूट रहा है, ठीक है। क्या टूट रहा है भाई, तो adjective हम लोग उसको कहते हैं जो किसी भी नाउन या प्रोनाउन के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन देता है। इंफॉर्मेशन जो दे, चाहे वो नाउन के पहले आए या नाउन के बाद में आए, प्रोनाउन के पहले आए, प्रोनाउन के बाद में आए, वर्ब के बाद आए, चाहे कहीं भी आए, हम लोग उसको क्या कहेंगे, तो हम लोग उसको कहेंगे adjective. क्या कहेंगे, adjective बोलेंगे, ठीक है। लेकिन आप मैक्सिमम टाइम देखेंगे कि ज़्यादातर केस में adjective का यूज नाउन के ठीक पहले ही किया जाता है। बात समझ में आ रही है? नाउन के ठीक पहले कहाँ, नाउन के ठीक पहले किसका यूज होता है, adjective का यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम लेकर चलते हैं थोड़ा सा और आगे अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। और अगला कॉन्सेप्ट हमारा क्या है, तो ये हम आपको थोड़ा सा दिखाते चले। देखिए, हमने जब आपको प्रोनाउन पढ़ाना शुरू किया था तो प्रोनाउन में हम सबों ने बचपन से ये एक टेबल पढ़ा हुआ है, और इस टेबल के बारे में हम सबों ने बचपन से पढ़ा है। भाई क्या पढ़े हैं, तो इसके बारे में पढ़े कि ये सब्जेक्टिव केस है, ये ऑब्जेक्टिव केस है, ये पॉसेसिव प्रोनाउन है, और ये क्या था, ये था हमारा पॉसेसिव adjective. क्या था, पॉसेसिव adjective. तो पढ़े इसको हम सब लोग कहाँ पढ़ते हैं, प्रोनाउन में। प्रोनाउन के टेबल के रूप में हम लोग इसको पढ़ते हैं, ठीक है। आपको स्कूल में भी ये टेबल पढ़ाया गया था, स्कूल में इस तरीके से पढ़ाया गया था, आई, मी और फिर उसके बाद माई ऑब्लिक माइन या माइन ऑब्लिक माई, ठीक है। इसके बारे में हमने जब आपको प्रोनाउन पढ़ाया था तब इसके बारे में हमने आपको बताया था कि ये पॉसेसिव adjective है और इसका यूज़ कहाँ करते हैं, तो इसका यूज़ हम लोग करते हैं नाउन के ठीक पहले। कहाँ करते हैं, नाउन के ठीक पहले, ये बिना नाउन का नहीं आ सकता, ठीक है। और ये किसी भी नाउन के ठीक पहले आकर उस नाउन पे किसी व्यक्ति या वस्तु के अधिकार या संबंध का बोध कराता है, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। तो ये क्या है, ये है हमारा पॉसेसिव adjective. अब देखिए adjective के बहुत सारे टाइप्स आप सबों ने बचपन से पढ़े हुए हैं, लेकिन चूंकि आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, चूंकि विशेष रूप से हम लोग यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं SSC की, तो SSC के किसी भी एग्जाम में आपके adjective के टाइप से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, कितने टाइप्स होते हैं ऐसे कहीं भी कभी भी क्वेश्चन नहीं देखने को मिलते हैं। तो हम लोग अपने adjective के इस वीडियो सेशन में सिर्फ और सिर्फ उन बातों की चर्चा करेंगे जिससे आधारित क्वेश्चन आपके SSC exam में देखने को मिलते हैं, चाहे वो सीजीएल हो या CHSL हो, ठीक है। बात समझ में आ रही है।
तो आइए अब यहाँ से हम लोग आगे चलते हैं और आगे की कुछ चीज़ों को हम लोग सीखना समझना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कि adjective में वो कौन सा सेक्शन है जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो adjective में आपको सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन देखने को मिलता है वो है डिग्री का सेक्शन। अब डिग्री का मतलब क्या होता है? डिग्री का मतलब होता है मात्रा, क्वांटिटी का मतलब भी होता है मात्रा, ठीक है। अब इन दोनों के मात्रा में क्या डिफरेंस है भाई? तो जो क्वांटिटी है वो किसी नाउन की क्वांटिटी को बताता है। जैसे हम लोग कहते हैं दो लीटर दूध, पाँच किलो चावल, बात समझ में आ रही है। तो ये चावल की, दूध की मात्रा को बता रहा है। दो लीटर पेट्रोल, बात समझ में आ रही है। ये क्या कर रहा है, उस नाउन के पेट्रोल क्या है, नाउन है, मटेरियल नाउन है, उसकी ये क्या कर रहा है, इंफॉर्मेशन दे रहा है, उसके मात्रा को बता रहा है। बात समझ में आ रही है। अब डिग्री क्या होता है भाई? यदि आपके अंदर कोई क्वालिटी है तो उस क्वालिटी की डिग्री क्या है, उस क्वालिटी की जो मात्रा है उसको हम लोग पढ़ते हैं डिग्री में। किसमें पढ़ते हैं? डिग्री में पढ़ते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब इस डिग्री को हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि डिग्री कितने प्रकार के होते हैं, तो डिग्री तीन प्रकार के होते हैं भाई। पहला कौन सा? पॉजिटिव डिग्री, दूसरा कौन सा? कॉम्परेटिव डिग्री, तीसरा कौन सा? सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब यहां से कुछ चीजों को हम लोग सीखते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए, इसमें जो आपका मुख्य चीज है, जो इंपॉर्टेंट बातें हैं, उसको हम लोग यहाँ पे सीखें। पॉजिटिव डिग्री का यूज सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति या वस्तु का गुण या दोष बताने के लिए किया जाता है, ठीक है। पॉजिटिव डिग्री का यूज सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति या वस्तु के लिए किया जाता है। कॉम्पैरेटिव डिग्री का यूज सिर्फ और सिर्फ दो के लिए किया जाता है, दो व्यक्ति हो या वस्तु हो, लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, कुछ भी हो, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। कॉम्पैरेटिव का यूज सिर्फ और सिर्फ कितने के लिए होगा? दो के लिए होगा। सुपरलेटिव का यूज किसके लिए होता है? तो सुपरलेटिव का यूज होता है मोर देन टू के लिए। दो से ज्यादा व्यक्ति या वस्तु हो, दो से ज्यादा व्यक्ति या वस्तु हो, चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देना हो तो हम लोग किसका यूज करते हैं? हम लोग यूज करते हैं सुपरलेटिव डिग्री का, ठीक है। अब ये बात आपको पता हो गई। अब दूसरी बात कि कॉम्पैरेटिव डिग्री के साथ हम लोग बचपन से क्या यूज करते आए हैं? तो हम लोग देन का यूज करते आए हैं। सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम लोग क्या यूज किए हैं? तो हम लोग आर्टिकल द का यूज किए। ये बातें हम सबों को बचपन से पता है, हम इसको यहाँ पे रिवाइज करवा दिए, ठीक है। बात समझ में आ गई। अब चलते हैं यहाँ से आगे, कुछ और चीज़ों को हम लोग सीखने का प्रयास करते हैं, उन बातों की ओर हम आपको लेकर चले जिनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में एक डाउट आ रहा होगा, तो क्या सर अभी तक आपने जो बातें हमारे साथ की, जैसे इनकी चर्चा भी यदि आपने की, तो क्या इनसे क्वेश्चन नहीं आते? इनसे क्वेश्चन बेशुमार आते हैं, भरे हुए क्वेश्चन मिलते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आगे आप देखेंगे जब हम लोग एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पे इन सेक्शन से भी क्वेश्चन बहुत सारे पूछे गए हैं, ठीक है। इसीलिए हम आपको ये बता भी रहे थे, अदरवाइज हम ये आपको बताते भी नहीं। पॉसेसिव adjective जो अभी प्रोनाउन के टेबल में हम आपको बता रहे थे, उससे भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके SSC exam में देखने को मिलते हैं, बार-बार पूछे जाते हैं, इसीलिए वो भी हमने आपको बताया, ठीक है। चलिए तो बोर्ड को क्लीन करें और अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम आपको थोड़ा सा स्लाइड की तरफ ले चलें और थोड़ा सा हम आपको दिखाते चलें कि किस किस तरीके से क्या क्या आपको पढ़ना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लैटिन वर्ड्स लिखा हुआ है, और ये लैटिन वर्ड क्या होता है इसकी चर्चा हमने आपको नाउन पढ़ाते समय भी करी थी। अब यहाँ पे adjective के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका क्या रोल है इसकी चर्चा भी हम आपके साथ करेंगे। अब ये देखिए इसी तरीके से आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चाहे वो कॉमन एरर के रूप में पूछे जाएं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के रूप में पूछे जाएं, फीलर के रूप में पूछे जाएं, ये आपके क्लोज टेस्ट में भी adjective से क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। तो इन सभी जगहों पे आपको, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये देखिए सामने जो क्वेश्चन लगा हुआ है ये आपके SSC प्रीवियस ईयर में देखिए 2020 का पेपर है, ये CHSL में पूछा गया। अब ये एग्जाम कंडक्ट कब हुआ था? 2021 में, ठीक है। तो अब इन सारे क्वेश्चंस को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे और ये लैटिन वर्ड्स क्या होते हैं, इनमें कंफ्यूजन क्या है, इन सब की चर्चा हम आपके साथ करना यहाँ से शुरू करते हैं। देखिए हम सबों को बुक में पढ़ने को मिलता है कि कुछ ऐसे वर्ड होते हैं, कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिनके लास्ट में ओ आर लगा होता है। क्या लगा होता है? तो ओ आर लगा हुआ होता है। जैसे ये रहा senior, senior, junior, senior, junior, anterior, anterior, posterior, posterior, ये सब कुछ ऐसे वर्ड हैं जो आपके एग्जाम में बार-बार दिखाई पड़ते हैं और इनके बारे में हम सबों को सीखने को मिलता है या सिखाया जाता रहा है बचपन से कि ऐसे वर्ड जिनके लास्ट में ओ आर लगा हो, क्या लगा हो? ओ आर लगा हो, ये सारे के सारे वर्ड हमेशा और हमेशा होते हैं कॉम्पैरेटिव डिग्री में। कौन से डिग्री में होते हैं? तो ये होते हैं हमेशा और हमेशा कॉम्पैरेटिव डिग्री में। अब इनके साथ ग्रामर का जो पॉइंट पूछा जाता है हम उसकी चर्चा आपके साथ करें। तो सीनियर हो, जूनियर हो, एंटीरियर हो, पोस्टेरियर हो। एंटीरियर का मतलब क्या होता है? पहले वाला। पोस्टेरियर का मतलब बाद वाला। कुछ और आपको वर्ड देखने को मिलते हैं जैसे इंफेरियर, सुपेरियर, इंफेरियर, सुपेरियर, ठीक है। ये वर्ड आपको एग्जाम में, ये जो छह वर्ड हैं इन्हीं में से मैक्सिमम देखेंगे आप सीनियर मिलेगा, जूनियर मिलेगा, इंफेरियर मिलेगा, सुपेरियर मिलेगा, ठीक है।
और उसके बाद यदि पूछा जाएगा तो ये एंटीरियर और ये पोस्टीरियर। अब इनके बारे में हम सबों को बताया गया कि ऐसे लैटिन वर्ड जिनके लास्ट में ओ आर लगा हो, ऐसे लैटिन वर्ड जिनके लास्ट में ओ आर लगा हो, ये हमेशा और हमेशा होते हैं कॉम्परेटिव डिग्री में, ये पैदा भी होते हैं कॉम्परेटिव डिग्री में और मर भी जाते हैं कॉम्परेटिव डिग्री में। ठीक है, बात समझ में आ रही है। लेकिन इनका ना तो पॉजिटिव डिग्री होता है और ना ही कॉम्परेटिव डिग्री होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये सारे के सारे कौन से डिग्री में रहेंगे? कॉम्परेटिव डिग्री में रहेंगे। अब इनसे क्वेश्चन पूछा कैसे जाता है, आइए हम लोग इसकी तरफ चलें। हम लोग बचपन से ये जानते हैं या जानते आए हैं या जानते हैं भी कि बचपन से हम लोग क्या जानते हैं भाई, तो कॉम्परेटिव डिग्री के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, तो कॉम्परेटिव डिग्री के साथ हम लोग यूज करते हैं then का। किसका यूज करते हैं? कॉम्परेटिव के साथ किसका यूज करते हैं, तो हम लोग यूज करते हैं then का। ठीक है, लेकिन ये ऐसे कॉम्परेटिव है, ये ऐसे कॉम्परेटिव डिग्री वाले adjective हैं जिनके साथ then का यूज नहीं किया जाता है। यहाँ पे यूज किया जाता है टू का। किसका यूज किया जाता है? टू का। तो ये बोर्ड के स्क्रीन पे आपको यहाँ पे जितने वर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं, इन छह वर्ड के साथ हम लोग कौन से प्रेपोजिशन का यूज करेंगे, तो इनके साथ हम लोग प्रेपोजिशन टू का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? तो इनके साथ हम लोग प्रेपोजिशन टू का यूज करेंगे। और आपके एग्जाम में यदि टू दिया गया होगा तो वो सेंटेंस करेक्ट है, और यदि टू के जगह then दिया गया होगा तो वो इनकरेक्ट होगा, then को कन्वर्ट करना होगा टू में। बात समझ में आ रही है? इतना आसानी से क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, अब इसमें जो कंफ्यूजन है उस कंफ्यूजन की तरफ हम आपको लेकर चलते हैं। देखिए इसमें कंफ्यूजन क्या है। कंफ्यूजन है कि इन्हीं के तरीके से कुछ और भी वर्ड होते हैं, जैसे कि माइनर, जैसे कि मेजर, माइनर, मेजर। यहाँ भी देखिए इनके लास्ट में क्या दिखाई दे रहा है आपको, ओ आर दिखाई दे रहा है। तो ये कुछ ऐसे वर्ड हैं, मेजर हैं, माइनर हैं, ठीक है, अल्टीरियर है, अल्टीरियर, अल्टीरियर, एक्सटीरियर, इंफेरियर, ये कुछ ऐसे वर्ड हैं जिनके लास्ट में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ क्या लगा हुआ है, तो इनके लास्ट में लगा हुआ है ओ आर। इन सबों के लास्ट में ओ आर लगा हुआ है, लेकिन ये सब के सब पॉजिटिव डिग्री में यूज होते हैं। कौन से डिग्री में यूज होते हैं? तो ये सब के सब यूज होते हैं पॉजिटिव डिग्री में। ये रहा आपका कंफ्यूजन। ठीक है, तो इनको आपको याद रखना है। ठीक है, इनको आपको क्या करना है, इनको आपको याद रखना है। ठीक है, तो ये सारे के सारे ऐसे वर्ड हैं जो पॉजिटिव डिग्री में यूज किए जाते हैं। ठीक है, और इनके साथ ना तो टू लगता है और ना ही then लगता है। क्लियर? चलिए अब चलते हैं हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए आपको जो क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, फटाफट इन सारे क्वेश्चन का आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लें और एक बार खुद से इनको सॉल्व करने का प्रयास करें। ठीक है, आइए अब इनको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, सुपीरियर। यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, सुपीरियर। यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, सीनियर। यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, सुपीरियर। देखिए सुपीरियर के साथ क्या लगा हुआ है, टू, दैट इज ये पार्ट क्या है, करेक्ट है। सुपीरियर के साथ क्या लगा हुआ है, टू, दैट इज ये पार्ट क्या है, करेक्ट है। ये सुपीरियर के साथ क्या लगा हुआ है, इन, इन गलत हो गया, इनके जगह हम क्या यूज करेंगे, टू का यूज करेंगे। सीनियर के साथ क्या लगा हुआ है, देन, देन की जगह हम क्या यूज करेंगे, तो हम यूज करेंगे टू का। बात समझ में आ रही, एकदम सिंपल सा। इन सारे कॉन्सेप्ट को आप बचपन से जानते हैं, भली भांति जानते हैं और इसको आप बनाते भी आए हैं बचपन से, तो इस पर हम लोग ज़्यादा समय व्यतीत नहीं करेंगे, चलते हैं आगे। यहाँ भी देखिए सुपीरियर के साथ क्या मिला, देन मिला। तो सुपीरियर के साथ जो देन का यूज किया गया, देन की जगह हम क्या यूज करेंगे, तो हम यूज करेंगे टू का। नेक्स्ट अगले वाले क्वेश्चन में देखिए हम लोग, अगले वाले क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, सीनियर दिखाई दे रहा है। सीनियर के साथ देखिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, देन। तो देन की जगह क्या यूज करेंगे, देन की जगह हम लोग यूज करेंगे टू का। इस देन की जगह क्या यूज करेंगे, टू का। तो अब चूंकि ये कॉमन एरर के पार्ट में पूछा गया तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। ठीक है, देखिए ये कब पूछा गया था, सीजीएल 2020 का पूछा गया क्वेश्चन है ये। ठीक है, मेरी बातों पर यदि किसी को भरोसा नहीं हो तो भाई भरोसा करने की जरूरत नहीं, आप प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देख लीजिएगा। यहाँ पे आइए, our debating team is superior to, ये देखिए सुपीरियर, सुपीरियर के साथ क्या लगा हुआ है, टू लगा हुआ है। अब देखिए जब हम प्रोनाउन आपको पढ़ा रहे थे तब हमने आपको बताया था कि ये टू क्या है, प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के बाद यदि कोई प्रोनाउन आए या नाउन आए तो उसको कौन से केस में रखा जाता है, ऑब्जेक्टिव केस में। और आप प्रोनाउन के टेबल में याद कीजिए हमने आपको पढ़ाया था दे, देयर, देयर्स और देम। ये देखिए देयर्स है, देयर्स क्या है, पॉसेसिव प्रोनाउन है। और यहाँ पे पॉसेसिव प्रोनाउन की जगह हम लोग को क्या यूज करना चाहिए, हम लोग को यूज करना चाहिए ऑब्जेक्टिव केस। क्या यूज करना चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस यूज करना चाहिए। आइए जरा ढूंढें क्या कुछ ऐसा ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर सी में। ये देखिए सुपीरियर, सुपीरियर के साथ लगा हुआ है टू, टू वाला पार्ट करेक्ट है। और ये प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद ये देखिए ये कौन से केस में आ गया, ये आ गया ऑब्जेक्टिव केस में। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए adjective के साथ प्रोनाउन का मिला जुला कॉन्सेप्ट भी आपसे पूछ लिया गया। तो इसी तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसी तरीके के अप्रोच के साथ आप अपने एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब देखिए अब अगला हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो है W H interrogative word. W H interrogative word क्या भाई, जिसको आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, व्हाट इज योर नेम। तो व्हाट क्या था, इंटेरोगेटिव वर्ड था। इसके बारे में हमने आपको जब प्रोनाउन पढ़ाया था तब भी हमने आपको बताया था कि दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव वर्ड हो, ये दो प्रकार का रोल प्ले करता है, कम से कम दो प्रकार का रोल ये प्ले करता है। पहला रोल ये प्ले करता है इंटेरोगेटिव का। इंटेरोगेटिव का रोल कब प्ले करेगा, जब इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे इसका शुरुआत होगा क से। हिंदी में यदि दुनिया के किसी भी डब्ल्यू एच वर्ड को हिंदी में ट्रांसलेट करने पर उसका फर्स्ट लेटर हिंदी में उसका फर्स्ट लेटर क से शुरू हो तो यही काम करता है इंटरोगेटिव का। किसका काम करता है? तो ये काम करता है इंटेरोगेटिव का। किसका काम करता है? इंटेरोगेटिव का काम करता है। और यदि दुनिया के किसी भी डब्ल्यू एच वर्ड को हिंदी में ट्रांसलेट करने पे उसका फर्स्ट लेटर ज से शुरू हो, किससे शुरू हो? ज से शुरू हो, तो यही काम करता है रिलेटिव का। किसका काम करता है? रिलेटिव का काम करता है। अब ये जो डब्ल्यू एच वर्ड होता है ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन का रोल भी प्ले करता है, इंटरोगेटिव adjective का रोल भी प्ले करता है, इंटरोगेटिव एडवर्ब का रोल भी प्ले करता है। ये रिलेटिव प्रोनाउन का काम भी करता है, ये कंजक्शन का रोल भी प्ले करता है। ठीक है, रिलेटिव प्रोनाउन का काम भी करता है और ये रिलेटिव एडवर्ब का काम भी करता है। ठीक है, तो उतना डिटेल में हम लोग को जाने की ज़रूरत नहीं है। हम इसके बारे में उन सभी मुद्दों पे चर्चा आपके साथ करेंगे जिससे पर आधारित आपके SSC exam में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अब आइए हम आपको समझाते चलें कि इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाते हैं और आप इनको कैसे सॉल्व करेंगे। तो इनका क्या क्या कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, सबसे पहले आइए हम आपको समझाते चले। देखिए, आपको कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड देखने को मिलेगा, इसके ठीक पहले यहाँ पे या इसके ठीक बाद यहाँ पे कोई भी नाउन या प्रोनाउन यूज़ किया गया हो, अर्थात इस डब्ल्यू एच वर्ड का प्रयोग किसी भी नाउन या प्रोनाउन के ठीक पहले किया गया हो तो इसी को हम लोग कहते हैं adjective. क्या कहते हैं? adjective हम लोग कहते हैं। अब आपके एग्जाम में जो पॉइंट पूछा जाता है, आइए हम सबसे पहले उसकी चर्चा करें। तो आप देखेंगे कि आपके SSC exam में दो तीन तरीके से इसे क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहला कि कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, इंटरोगेटिव का मतलब क से हिंदी में शुरू होना चाहिए, इसके तुरंत पहले यहाँ पे दैट का यूज नहीं किया जा सकता। दूसरी बात कि इसके तुरंत बाद यहाँ पे किसी भी हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं किया जा सकता। आइए इसको हम फिर से समझाते चले, हेल्पिंग वर्ब वाले को बाद में समझाते हैं। पहले ये एक कॉन्सेप्ट आप समझ चुके, अब इसको हम क्लीन करते हैं और क्लीन करके फिर से आके आते हैं और आपको लेकर चलते हैं इस कॉन्सेप्ट की तरफ। यदि कहीं भी कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड आपको दिखाई दे, इसके तुरंत बाद यदि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब लगा हो तो यहाँ पे हम लोग लगाते हैं क्वेश्चन मार्क, ठीक है। और यदि डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, इसके तुरंत बाद यहाँ कोई नाउन या प्रोनाउन गिवन हो, नाउन या प्रोनाउन गिवन हो, इसके बाद यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आए तो हम लोग यहाँ पे लगाते हैं फुल स्टॉप। क्या लगाते हैं? तो यहाँ पे हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। अब देखिए आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, किस तरीके से पूछा जाएगा और आप उसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। अब आपके एग्जाम में क्या होगा कि ऐसे इधर एक सेंटेंस गिवन होगा, क्या गिवन होगा, इधर एक सेंटेंस या क्लॉज आपको गिवन होगा और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड गिवन होगा, यहाँ पे कोई भी हेल्पिंग वर्ब गिवन होगा, इसके तुरंत बाद यहाँ पे कोई नाउन या प्रोनाउन गिवन होगा और सेंटेंस के लास्ट में लगा होगा फुल स्टॉप। आपको क्या काम करना होता है ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने में, यहाँ जो नाउन, यहाँ जो हेल्पिंग वर्ब गिवन होगा इसको आप इस नाउन या प्रोनाउन के बाद प्लेस कर देंगे।
इसको, इस हेल्पिंग वर्ब को आप यहाँ पे इस हेल्पिंग वर्ब के बाद जो नाउन या प्रोनाउन गिवन होगा आप इसको इसके बाद प्लेस कर देंगे, ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो इस पॉइंट से ढेर सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और इस तरीके से चेंजेस करके सेंटेंस में यहाँ पे इसके प्लेस में हेल्पिंग, हेल्पिंग वर्ब के प्लेस को चेंज करके इस तरीके से आप सेंटेंस को करेक्ट कर सकते हैं। आइए इसका ये कॉन्सेप्ट लिया कहाँ से गया, हम थोड़ा सा ये भी आपको बताते चले। ये कॉन्सेप्ट है नरेशन का। किसका कॉन्सेप्ट है? ये नरेशन का कॉन्सेप्ट है जो आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे। दरअसल ये कॉन्सेप्ट है कहाँ का? नरेशन का, ठीक है। अब चूंकि adjective के रूप में इसका यूज करके आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए इसको हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं adjective में, ठीक है। अब देखिए इसमें होता क्या है, तो इसमें होता क्या है कि जब आप डायरेक्ट क्वेश्चन गिवन होता है, डायरेक्ट को जब आप इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको एक सेंटेंस या क्लॉज दिखाई पड़ेगा, ठीक है। और सेंटेंस या क्लॉज के बाद यहाँ पे आपको ये डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड दिया होता है, ठीक है। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है ग्रामर का, ये जरा आप ठीक से सीखिए, समझिए। यहाँ पे जो फर्स्ट सेंटेंस गिवन होता है ये यदि पॉजिटिव हो, ये कैसा हो, ये सेंटेंस यदि पॉजिटिव हो तो ग्रामर का कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब, यहाँ पे जो W H interrogative word given हो, इसके तुरंत बाद यहाँ पे यदि हेल्पिंग वर्ब दे दिया जाए, यहाँ पे नाउन या प्रोनाउन गिवन हो, तो भी यहाँ पे हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। क्या लगाते हैं? फुल स्टॉप लगाते हैं। ये यूनिवर्सल रूल है, ये सभी जगहों पे आपको दिखाई पड़ता है, ठीक है। लेकिन इस पैटर्न पे आपके एग्जाम में क्वेश्चन गिवन नहीं होते हैं, ठीक है। अब आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे गिवन होता है भाई, तो वो हम आपको बताते चले। आपके एग्जाम में क्वेश्चन गिवन होता है कि इधर एक सेंटेंस या क्लॉज गिवन रहता है, यहाँ पे W H O interrogative word given होता है, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब गिवन होता है, और इसके बाद यहाँ पे कोई भी नाउन या प्रोनाउन आपको गिवन होता है। सेंटेंस के लास्ट में क्या लगता है? फुल स्टॉप लगता है। तो जो इंटरोगेटिव डायरेक्ट के क्वेश्चन होते हैं नरेशन में, जो आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पढ़ते हैं, उसमें डायरेक्ट का क्वेश्चन यदि इंटरोगेटिव हो, जब आप उसको इन, अ, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं, तो इनडायरेक्ट में जब कन्वर्ट करते हैं तो सेंटेंस के लास्ट में हम लोग यहाँ पे क्या लगाते हैं? फुल स्टॉप लगाते हैं। बात समझ में आ रही है? इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। और ये क्वेश्चन नरेशन में ऐसे नहीं पूछा जाता, ऐ-, इस तरीके से क्वेश्चन आपके कॉमन एरर में देखने को मिलता है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में देखने को मिलता है, फिल इन द ब्लैंक्स में मिलता है, क्लोज टेस्ट में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इन सारे सेक्शंस में इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आइए अब हम लोग कुछ क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमने पहले ही आपको बता रखा है कि इस टाइप का जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। इस हेल्पिंग वर्ब को आप यहाँ पे प्लेस कर देंगे, यहाँ से हटाएंगे और यहाँ पे हम लोग हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे। ये सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। बात समझ में आई? चलिए तो अब इन कुछ क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलें, इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन। ये देखिए दो हज़ार, अ, सी, अ, सी एच एस एल 2020 में भी इस पैटर्न पे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए। यहाँ देखिए which dress do you want to buy, ठीक है, which dress do you want to buy, आप कौन सा ड्रेस खरीदना चाहते हैं। तो ये सेंटेंस कैसा है, ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कहीं किसी भी प्रकार की एरर की कोई गुंजाइश नहीं है। ये देखिए डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो गया, ये क्या हो गया, नाउन या प्रोनाउन हो गया, इसके बाद ये क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गया, ठीक है। अब चूंकि विच ड्रेस मतलब इसका मतलब होता है कौन सा, क्या होता है, कौन सा, ये इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव है और ये सिंगल सेंटेंस है, सिंगल सेंटेंस है, इसलिए देखिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, ठीक है। सेंटेंस बिल्कुल सही है, इसमें कहीं कोई गलती नहीं है। ये देखिए ये होम क्या है, तो ये होम है हमारा नाउन। अब नाउन के पहले ये देखिए पैलेस, पैलेस क्या होता है, राजमहल, भवन, ठीक है। अब पैलेस क्या होता है, नाउन होता है, तो इस नाउन को ये नाउन क्वालिफाई नहीं करेगा, नाउन को क्वालिफाई करने के लिए क्या चाहिए था यहाँ पे, adjective. तो ये देखिए क्या मिला हमें, पैलेसियल, तो इसका आंसर क्या बना, पैलेसियल, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन भी आपके CHSL 2020 में पूछा गया है। यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन है अभी अभी हम जो चर्चा कर रहे थे उसी पे बेस्ड है। ये देखिए मोर टॉलर देन, तो ये देखिए टॉलर देन तो आपको दिखाई दे रहा है। अब इसका कॉन्सेप्ट आगे हम लोग पढ़ेंगे। टॉलर देन, तो टॉल का कॉम्परेटिव क्या होता है, टॉलर, टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट। तो ऐसा कोई भी adjective जिसका कॉम्परेटिव ऑलरेडी होता है उसके पहले हम लोग यहाँ पे मोर का यूज़ नहीं करते, ठीक है। आगे इसकी चर्चा हम लोग करेंगे कि इनका कॉन्सेप्ट क्या है। तो फिलहाल हम लोग इसमें आगे बढ़ें और देखें कि इसमें हमें क्या करना चाहिए। तो ये जो मोर और टॉलर अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है, उसके जगह हम केवल और केवल क्या यूज़ करेंगे, टॉलर का यूज़ करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से आपको यूज़ करके अपने आप को एग्जाम में सेलेक्ट करवाना होता है, ठीक है। नेक्स्ट ये जो क्वेश्चन है आप यहाँ पे आइए, ये सटीक क्वेश्चन है हमारे डब्ल्यू एच कॉन्सेप्ट पे। ये देखिए यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे एक सेंटेंस या क्लॉज आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, दूसरा सेंटेंस या क्लॉज यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। ये सेंटेंस या क्लॉज देखिए करेक्ट है, इसे हमें कोई मतलब नहीं होता है। यहाँ पे देखिए ये डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड है, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के बाद ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, ये क्या है, तो ये है हमारा नाउन। क्या है, नाउन। हाउस क्या है, नाउन है। तो इसको सही करने के लिए हमने आपको क्या बता रखा है, इस वेयर को यहाँ से हटाएंगे और कहाँ लगाएंगे, हाउस के बाद। दैट इज इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या बनेगा, वेयर देयर हाउस वर, ठीक है। तो वेयर देयर हाउस, हाउस कैसा है, सिंगुलर है, तो हाउस के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, वॉज का यूज करेंगे, ना कि वर का यूज करेंगे। आइए जरा ऑप्शन देख लें हम लोग, वेयर देयर हाउस वॉज, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कुछ और क्वेश्चन है, ये लास्ट वाले क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे आइए डील करते हैं। What man can die better than serving his country, ठीक है, व्हाट मैन कैन डाई, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को जरा आप ध्यान से देखिए, इसको बनाने का प्रयास कीजिए, इसमें क्या एरर हो सकता है।
What man can die better than, देखिए सबसे पहले ये बेटर, गुड का कॉम्परेटिव क्या हो गया बेटर, बेटर के साथ क्या आता है देन, तो ये पार्ट करेक्ट, ये पार्ट भी करेक्ट। सर्विंग हिज, ऊपर के क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए, ये एक सेंटेंस या क्लॉज गिवन है, यहाँ पे देखिए डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड है, इसके बाद ये क्या आ गया हेल्पिंग वर्ब आ गया, ये क्या है प्रोनाउन आ गया। क्या करें इस डीड को हम हटा दें, दो तरीके से इसको हम ठीक से लिख सकते हैं। इसका पहला option why she did call, ये एक तरीका है, ये भी बिल्कुल सही है, लेकिन ये आप में से कुछ बच्चों को डाइजेस्ट नहीं होता क्योंकि हमारी इंग्लिश वीक रही है। दूसरा इसको लिखने का क्या करेक्ट तरीका है भाई, तो दूसरा इसको लिखने का सही तरीका है why she called, why she called. बात समझ में आई? बाकी सारे पार्ट करेक्ट है, वाई के पहले का पार्ट भी करेक्ट है, कॉल के बाद का पार्ट भी करेक्ट है, उससे भी हमें कोई ऐतराज़ नहीं होता है, कोई मतलब नहीं होता। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर टू में, क्वेश्चन नंबर टू में क्या है, यहाँ देखिए आई वॉन्डर हु पेंट्स, ये देखिए डब्ल्यू एच वर्ड, ये मेन वर्ब आ गया तो इससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। Who paints the rainbow in the sky, तो सेंटेंस क्या है बिल्कुल करेक्ट है, इसका आंसर क्या बनेगा, तो आंसर बनेगा हमारा नो एरर। थर्ड क्वेश्चन में चलते हैं, हाउ डू यू, देखिए हाउ डू यू आ गया बिहेव, तो इसको भी करेक्ट करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, तो हम लोग यहाँ पे डू का यूज नहीं करेंगे, इसको करेक्ट करने के भी फिर से वही बात है, दो तरीके हैं, हाउ यू बिहेव या हाउ यू डू बिहेव, ठीक है, बात समझ में आई। नेक्स्ट यहाँ देखिए व्हाट मैन कैन डाई, ये देखिए डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड है, इसके बाद ये क्या आ गया नाउन आ गया, नाउन के बाद ये क्या है हेल्पिंग वर्ब है, तो ये सेंटेंस करेक्ट है। तो इसका आंसर क्या बन गया, इस क्वेश्चन का आंसर बना हमारा नो एरर, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग, और इसी तरीके से यहाँ भी कुछ क्वेश्चन गिवन है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका आंसर आप कहाँ पे करेंगे, तो आप करेंगे यूट्यूब पे कमेंट बॉक्स में। यहाँ देखिए फिर से एक्सप्लेन हम थोड़ा सा आपको एक क्वेश्चन का कर दें। ये देखिए ये डब्ल्यू एच वर्ड है, यहाँ पे क्या करेंगे, इस इज को हम लिखेंगे डिजिटल कंप्यूटर के बाद, यहाँ पे how a digital computer is, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, तो इस तरीके के क्वेश्चन को बनाना अब आप सीख चुके हैं, इस क्वेश्चन का आंसर भी आप करेंगे, कैसे करेंगे, तो ये थोड़ा सा सेंस बेस्ड क्वेश्चन है। अब देखिए with an one and guess the meaning from the context, अब इस सेंटेंस को आपको पढ़ने की जरूरत है क्योंकि ये मीनिंग बेस्ड क्वेश्चन है, सेंस बेस्ड क्वेश्चन है। When you want to expand your vocabulary, जब आप अपने शब्दावली को बढ़ाना चाहते हैं, the best thing to do is to relate a known word with an. तो इसका सबसे बढ़िया तरीका है कि आपका जो जाना पहचाना वर्ड है, वो वर्ड जिसको आप जानते हैं, ठीक है, उसके तुलना आप किससे करेंगे, उसको रिलेट आप किससे करेंगे, तो ऐसे वर्ड से जो आपके लिए बिल्कुल नया था, फर्स्ट टाइम आपको दिखाई पड़ा था, आपके लिए अननोन था। तो अननोन वर्ड की तुलना आप किससे, अननोन वर्ड को आप किससे रिलेट करेंगे, नोन वर्ड से करेंगे। ये द बेस्ट वे होता है याद करने का।
तो अननोन के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? अननेसेसरी होगा नहीं, एसेंशियल होगा नहीं, अनक्लियर होगा नहीं, एक ही वर्ड है अनफेमिलियर, अनफेमिलियर, जिससे आप परिचित नहीं है, जिसको आप जानते नहीं है। यहाँ पे देखिए इसको आप बना सकते हैं। इसके बारे में हमने आपको प्रोनाउन में ही पढ़ाया था। रिलेटिव प्रोनाउन पढ़ाते समय ऑफ विच का यूज हम लोग किसके लिए करते हैं? तो ऑफ विच का यूज हम लोग करते हैं नॉन लिविंग के लिए, ठीक है। तो इसका यूज आप कर सकते हैं। अब आप आइए यहाँ पे हम लोग फिर क्या सीखना शुरू करेंगे, तो फिर यहाँ पे हम लोग सीखना शुरू करते हैं डिग्री। अब डिग्री में कौन-कौन सी वो बातें हैं जिस पे बेस्ड आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आइए हम लोग इसकी चर्चा करते हैं। एक क्वेश्चन को सबसे पहले देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में यदि आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है लास्ट, थर्ड वाले क्वेश्चन में देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है मोस्टली, यहाँ पे आप देखेंगे तो अनसर्टेनली। ये देखिए बिल्कुल फंडामेंटल टाइप के क्वेश्चन है। फंडामेंटल टाइप के क्वेश्चन क्या भाई, जैसे अभी अभी थोड़ी देर पहले आज ही की क्लास में हमने आपको बताया कि हम सब लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, adjective कहाँ आता है तो नाउन के ठीक पहले आता है adjective. कहाँ आता है? नाउन के ठीक पहले क्या आता है? Adjective आता है, ठीक है। नाउन के लास्ट में एल वाई ऐड करके हम लोग उसको बनाते हैं adjective. Adjective के लास्ट में एल वाई ऐड करके हम लोग बनाते हैं उसको एडवर्ब। Adjective के लास्ट में एल वाई ऐड करके हम लोग उसको क्या बनाते हैं, तो हम लोग उसको बनाते हैं एडवर्ब, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब देखिए ये कैसे होता है, क्या होता है, इनकी थोड़ी बहुत चर्चा हम लोग करते चले। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं क्लेवर, एक एग्जाम्पल लेते हैं क्लेवर। क्लेवर का मीनिंग क्या होता है भाई? चालाक। आप इसको बचपन से जानते हैं। ये क्या है? तो ये adjective है। अब क्लेवर के लास्ट में आप एल वाई ऐड कर दीजिए, क्लेवरली, ये क्या हो गया? तो ये हो गया एडवर्ब। ये क्लेवरली क्या हो गया? ये हो गया एडवर्ब, ठीक है। तो नाउन के पहले एडवर्ब नहीं आएगा। नाउन को क्वालिफाई करने के लिए एडवर्ब का यूज हम लोग नहीं करते। हम लोग किसका यूज करते हैं? तो हम लोग यूज करते हैं adjective का। इस क्वेश्चन पे देखिए, इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड यहाँ पे ये कैपिटल मार्केट, कैपिटल मार्केट क्या है? नाउन है। अब कैपिटल मार्केट के पहले ये देखिए अनसर्टेन में एल वाई लगा हुआ है, तो इसका यदि हम एल वाई हटा दें तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा हमारा adjective, अनसर्टेन कैपिटल मार्केट। बात समझ में आई? ये बचपन वाले कॉन्सेप्ट पर बेस्ड था। अब जो थर्ड क्वेश्चन है इसमें क्या करें, ये देखिए मोस्टली नहीं, यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे मोस्ट का। किसका यूज करेंगे? मोस्ट का यूज करेंगे। इस वाले क्वेश्चन में जरा देखिए, ऑफ द टू प्रिंसिपल्स, कितने प्रिंसिपल की चर्चा हो रही है? दो प्रिंसिपल्स की चर्चा हो रही है, दो सिद्धांतों की चर्चा हो रही है। अब प्रिंसिपल भी दो प्रकार के होते हैं, एक क्लास में देखेंगे पी ए एल लगा होता है और दूसरे क्लास में देखेंगे पी एल ई लगा होता है। ये क्या होता है? ये हमारे आपके स्कूल कॉलेज में जो प्रधानाचार्य होते थे, जो प्रधानाध्यापक महोदय होते थे, सर होते थे, हेडमास्टर होते थे, हेडमिस्ट्रेस होती थी, उनके लिए ये वाला यूज किया जाता है। और ये पी एल ई जो लगा होता है ये कोई थ्योरी होता है, कोई सिद्धांत होता है, जैसे गांधी जी का अहिंसा का सिद्धांत, जैसे रदरफोर्ड का सिद्धांत आपने पढ़ा था थ्योरी, तो ये होता है थ्योरी। बात समझ में आ गई। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसको हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा समझना शुरू करते हैं। देखिए इसमें क्या है, दो की चर्चा की गई और दो में से यदि पहले वाले के बारे में बताना हो, किसके बारे में, पहले वाले का बता, पहले वाले के बारे में बात करनी हो तो हम लोग यूज करते हैं फॉर्मर का। दो में से बाद वाले की चर्चा करनी हो तो हम लोग यूज करते हैं लेटर का। किसका, लेटर का। तो यहाँ लास्ट वन की जगह हम लोग किसका यूज करेंगे, लेटर वन, लेटर वन, ठीक है। बाद वाले की चर्चा हो रही है तो ये सब ऐसे कुछ आपके, अ, बचपन से जो पढ़े हुए सेंस हैं, बचपन से जो पढ़े हुए कॉन्सेप्ट हैं, उन्हीं पे आधारित ये क्वेश्चन है। जैसे यहाँ भी देखिए माला की दो बहनें हैं, रिया और श्रेया, आर वेरी इंटेलिजेंट, दोनों ही बड़ी इंटेलिजेंट हैं, दोनों ही हार्ड वर्किंग है, but I am sure I like the latter most. अब लेटर, लेटर मतलब दो में से बाद वाला, बाद वाला कौन सा है भाई यहाँ पे, तो बाद में किसका नाम लिखा गया, श्रेया का। यानी कि ये जो व्यक्ति है किसकी चर्चा कर रहा है, श्रेया का। श्रेया को मानता है कि वो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है, हम ज़्यादा उसको पसंद करते हैं। नेक्स्ट अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग चलेंगे डिग्री के बारे में और कुछ जानकारी लेते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे। अब डिग्री में देखिए जो तुलना किया जाता है, बेसिकली हमने आपको क्या बताया था आज के क्लास में ही हमने आपको चर्चा करी है कि सबसे ज़्यादा आपके SSC exam में adjective के किस सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डिग्री। और डिग्री में भी जो तीन डिग्री होते हैं, positive degree, comparative degree, superlative degree, इन तीनों में भी ज़्यादातर क्वेश्चन आपको कहाँ से देखने को मिलते हैं, तो ज़्यादातर क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं कॉम्परेटिव डिग्री से। किससे, कॉम्परेटिव डिग्री से। अब देखिए कॉम्परेटिव डिग्री का यूज हम लोग कब करते हैं, तो पॉजिटिव डिग्री का यूज कब करते हैं, सुपरलेटिव का यूज कर, कब करते हैं, आइए इसकी एक एकदम ब्रीफ में चर्चा करते हैं। हमने आज के क्लास में इसके बारे में ब्रीफ में आपको बताया भी था। पॉजिटिव डिग्री का यूज हम लोग करते हैं सिर्फ एक, सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति या वस्तु का गुण या दोष बताने के लिए। कॉम्परेटिव डिग्री का यूज हम लोग करते हैं किसी भी दो व्यक्ति या वस्तु के बीच तुलना करने के लिए, तुलना को दर्शाने के लिए। सुपरलेटिव डिग्री का यूज हम लोग करते हैं दो से ज़्यादा व्यक्ति या वस्तु में से किसी एक को सबसे अच्छा या सबसे बुरा बताने के लिए, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, दोनों में से कोई भी क्वालिटी हो, बट वो एक्सट्रीम लेवल पे होनी चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं सुपरलेटिव डिग्री का। अब जब कॉम्परेटिव डिग्री का यूज़ हम लोग करते हैं तुलना करने के लिए, तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट है कि सब्जेक्टिव केस कॉन्सेप्ट है, सब्जेक्टिव का तुलना किया जाता है सब्जेक्टिव से। सब्जेक्टिव का तुलना किससे होता है, सब्जेक्टिव का कंपैरिजन होगा सब्जेक्टिव से। ये प्रोनाउन के टेबल से हम ले रहे हैं कॉन्सेप्ट। ऑब्जेक्टिव का तुलना होता है ऑब्जेक्टिव से, ऑब्जेक्टिव का तुलना किससे होगा, ऑब्जेक्टिव से होगा।
पॉसेसिव का कंपैरिजन किससे होगा? पॉसेसिव से होगा। पॉसेसिव का कंपैरिजन किससे होगा? तो पॉसेसिव का कंपैरिजन होगा पॉसेसिव से। ठीक है, इस बात को आप ठीक से समझिएगा। ठीक है, ये बातें हो गई। अब वी फोर, वी फोर यानी I N G वाला जो फॉर्म होता है जिसको हम लोग जीरन कहते हैं, वी फोर का कंपैरिजन किससे होगा? वी फोर से होगा। ठीक है, two plus V one, two plus V one जिसको हम लोग इन्फिनेटिव कहते हैं, टू प्लस वी वन जिसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं इन्फिनेटिव। क्या कहते हैं? इन्फिनेटिव। तो इस टू प्लस वी वन का कंपैरिजन किससे होगा? इस टू प्लस वी वन का कंपैरिजन होता है टू प्लस वी वन से। किससे होता है? टू प्लस वी वन से। दैट इज इन्फिनेटिव का तुलना होता है इन्फिनेटिव से, जीरंड का तुलना होता है जीरंड से, सब्जेक्टिव का सब्जेक्टिव से, ऑब्जेक्टिव का ऑब्जेक्टिव से, पॉसेसिव का पॉसेसिव से। बात समझ में आ रही है? चलिए इसके आगे हम कुछ और एग्जाम्पल लेके आपको दिखाने समझाने का प्रयास करें। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, he is, he is junior, junior to, to his brother. अब देखिए यहाँ पे आपको कुछ पता ही नहीं चला, यहाँ पे ये देखिए जूनियर टू हो गया, यानी कंपैरिजन हो रहा है, ही का कंपैरिजन हो गया हिज ब्रदर से, आपको कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आया। लेकिन हम एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, my mother, my mother, my mother loves, loves me more, more than, more than she. अब यहाँ जरा आप ठीक से देखिए, ये मोर देन क्या हो रहा है? कंपैरिजन हो रहा है। कंपैरिजन किसका किसका हो रहा है भाई? अब हम पेन का कलर यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर लें। कंपैरिजन किसके किसके बीच हो रहा है? मी और सी। मी क्या, आ, मी कौन से केस में है? तो मी है ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में है मी? ऑब्जेक्टिव केस में। सी कौन से केस में है? सब्जेक्टिव केस में। तो हम लोगों ने अभी अभी क्या पढ़ा था? कंपैरिजन किस में होता है? दो समान चीजों में होता है। ऑब्जेक्टिव का ऑब्जेक्टिव से, सब्जेक्टिव का सब्जेक्टिव से, पॉसेसिव का पॉसेसिव से, इन्फिनेटिव का इन्फिनेटिव से, जीरंड का जीरंड से। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे हम लोग सी को क्या करेंगे? सी को कन्वर्ट कर देंगे ऑब्जेक्टिव केस में। सी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? तो ऑब्जेक्टिव केस होता है इसका हर। इंसान का तुलना किससे होगा? इंसान से होगा। ठीक है, इंसान का तुलना किससे होगा? इंसान से होगा। आइए इसका भी एक एग्जाम्पल लेते हैं, कैसे आपको कंफ्यूज किया जाता है और कैसे आप कंफ्यूज होते हुए नजर आते हैं। जैसे इसमें क्वेश्चन पूछा गया, my shoes, my shoes are better, better than, better than you, मेरे जूते तुमसे बेहतर है। अब आप यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, जूता क्या है? ये जूता क्या है भाई? नॉन लिविंग है। ये क्या है? नॉन लिविंग है। ठीक है, और यू ये किसके लिए यूज किया गया? किसी न किसी इंसान के लिए। ये क्या है? लिविंग है। तो जूते का तुलना इंसान से कैसे हो सकता है?
जूते का तुलना इंसान से कैसे हो सकता है, ये संभव ही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका मीनिंग क्या होना चाहिए, यहाँ पे इसका पूरा करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, तो इसका मीनिंग और जो करेक्ट आंसर है वो ये होना चाहिए कि मेरे जूते तुम्हारे जूते से बेहतर है। बात समझ में आ रही है? यहाँ का जो क्लाइमेट है आपके यहाँ के क्लाइमेट से बेहतर है। ठीक है, जैसे हम कहें कि इंडिया का क्लाइमेट यूरोप के क्लाइमेट से अच्छा है या बुरा है, तो क्लाइमेट की तुलना किससे होगी? क्लाइमेट से होगी, न कि इंडिया के क्लाइमेट की तुलना यूरोप से हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? कंट्री की तुलना कंट्री से होगी, न कि आदमी से हो जाएगी। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो आइए अब इन सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हम लोग बनाना शुरू करें और देखिए क्या कुछ क्वेश्चन कैसे आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। अब देखिए इनके अलावा कुछ और भी कॉन्सेप्ट हैं जो आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोग एक क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे जिसके बारे में हमने चर्चा की कि इसके बारे में हम बाद में आपको बताएंगे, जिसमें टॉलर के पहले लगा हुआ था मोर। तो इसके बारे में हम आपको बताते चलें इनका क्या कॉन्सेप्ट है भाई। तो इनका कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है, इनका कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है कि ये जो डिग्री होता है पॉजिटिव डिग्री, कॉम्परेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री, तो ऐसा कोई भी adjective, ऐसा कोई भी adjective जो दो सिलेबल तक का होता है, कितने सिलेबल का? दो सिलेबल तक का होता है। सिलेबल क्या होता है भाई? अब सिलेबल को हम लोग लिखते हैं ऐसे S Y double L A B L E. अब ये सिलेबल क्या होता है? किसी भी वर्ड का जब उच्चारण हम लोग करते हैं, किसी भी वर्ड का जब हम लोग प्रोनाउंसिएशन करते हैं, तो उस वर्ड को हमारा आपका टंग जो है कुछ पार्ट में ब्रेक कर देता है, कुछ टुकड़ों में ब्रेक कर देता है। ठीक है, तो ऐसा कोई भी इंग्लिश का वर्ड, english grammar का, इंग्लिश शब्दावली का, ऐसा कोई भी वर्ड, इंग्लिश वोकेबलरी का, डिक्शनरी का, ऐसा कोई भी वर्ड जो मोर देन टू सिलेबल का हो, जो मोर देन टू सिलेबल का हो, अर्थात जिसका उच्चारण हमारे आपके जुबान से दो से ज़्यादा टुकड़ों में हो, उसका जब भी कॉम्पैरेटिव हम लोग बनाते हैं तो उसके साथ हम लोग मोर और मोस्ट का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? मोर और मोस्ट का यूज़ करते हैं। इस बात को आप ठीक से समझने का प्रयास कीजिए। आमतौर पे हम लोग क्या करते हैं तो इसका कॉम्परेटिव बनाने के लिए इसमें ऐड करते हैं ई आर, सुपरलेटिव बनाने के लिए क्या यूज़ करते हैं तो इसमें ऐड करते हैं ई एस टी। ठीक है, जैसे टॉल, तो टॉल का क्या बनेगा? तो टॉल का बनता है टॉलर, और सुपरलेटिव क्या बनता है तो सुपरलेटिव बनता है टॉलेस्ट, ये बनता है। अब टॉलर के साथ यहाँ पे हम लोग देन लगाते हैं और टॉलेस्ट के पहले हम लोग यहाँ पे आर्टिकल द का यूज़ करते हैं, यही करते हैं, यही हम सबों ने बचपन से किया भी है। ठीक है, लेकिन अब ऐसा आपको नहीं करना है। यहाँ पे अब आपको क्या सीखना है भाई, यहाँ पे आपको सीखना है कि जो टॉल है, टॉल का कॉम्परेटिव कैसे बनाए, तो ई आर लगा के, सुपरलेटिव कैसे बनाए, ई एस टी लगा के। क्यों बनाए? क्योंकि ये दो से ज़्यादा सिलेबल का नहीं है। लेकिन अब आप एक एग्जाम्पल ले लीजिए, जैसे ये रहा आपके सामने ब्यूटीफुल, जिसको आप बचपन से जानते हैं, इसीलिए ये, ये एग्जाम्पल हम आपको दे रहे हैं ब्यूटीफुल।
ठीक है, अब इसका जब बनाते हैं तो इसका हम लोग कॉम्परेटिव कैसे बनाते हैं, मोर लगा के। अर्थात ब्यूटीफुल का कॉम्परेटिव क्या बनता है, तो मोर ब्यूटीफुल बनता है। इसका सुपरलेटिव कैसे बनता है, मोस्ट लगाकर, अर्थात, अर्थात ब्यूटीफुल का सुपरलेटिव कैसे लिखते हैं हम लोग, कैसे बनाते हैं हम लोग, तो इसका बनाते हैं मोस्ट ब्यूटीफुल। ठीक है, इसी तरीके से हैंडसम का बनेगा, किसका बनेगा, हैंडसम का बनेगा। इसी तरीके से हैंडसम का बनता है। इसी तरीके से इंपॉर्टेंट का बनता है, इसी तरीके से इंपॉर्टेंट का भी बनता है। इंपॉर्टेंट, मोर इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से आप इसका कॉम्परेटिव और सुपरलेटिव बनाते हैं। अब ऐसा कोई भी adjective जिसका कॉम्परेटिव डिग्री बनता है ई आर लगाकर, उसमें हम लोग मोर का यूज नहीं करते। ऐसा कोई भी adjective जिसका सुपरलेटिव ई एस टी लगाकर बनता है, उसमें हम लोग मोस्ट का यूज नहीं करते। अर्थात कॉम्परेटिव बनाने के ये जो दो मेथड हैं, दोनों मेथड का यूज किसी भी एक ही वर्ड पे एक ही साथ यूज नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? इनके लिमिटेशन है। लिमिटेशन क्या है भाई? सिलेबल। तो सिलेबल के आधार पे ये तय होता है। ठीक है, ऐसा कोई भी adjective जिसका सुपरलेटिव ई एस टी लगाकर बनता हो या ऐसा कोई भी adjective जिसका सुपरलेटिव बनता है, उस पर सुपरलेटिव बनाने के ये दोनों कॉन्सेप्ट एक साथ यूज नहीं होंगे। ठीक है, तो कब कौन सा यूज करना है, कब हमें मोस्ट लगाना है, कब हमें ई एस टी लगाना है, कब हमें मोर लगाना है, कब हमें ई आर लगाना है, ये कैसे डिसाइड होगा? अकॉर्डिंग टू सिलेबल। ठीक है, बात समझ में आ गई। आमतौर पे आप ऐसा समझिए, एकदम मोटे तौर पे आप इस तरीके से समझिए कि जो adjective बड़ा बड़ा हो, बड़े वर्ड का हो या बड़े शब्द वाला हो, उसका हम लोग बनाते हैं मोर और मोस्ट लगाकर, और जो नॉर्मल होते हैं उनका कैसे बनाते हैं, ई आर और ई एस टी लगाकर। बात समझ में आ गई। चलिए, तो ये एक कॉन्सेप्ट था। अब इनके बाद कॉन्सेप्ट क्या है भाई कि दो की चर्चा कहीं भी होगी, कितने की चर्चा? दो की चर्चा होगी, सिर्फ एक व्यक्ति या वस्तु की चर्चा होगी तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ हम लोग यूज करेंगे पॉजिटिव डिग्री। दो की चर्चा होगी, सिर्फ और सिर्फ दो व्यक्ति या वस्तु की कहीं भी चर्चा की गई हो तो वहां पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ किसका यूज करेंगे, तो हम लोग यूज करेंगे कॉम्परेटिव डिग्री का। और दो से ज्यादा की चर्चा यदि कहीं भी की गई हो तो वहां पे हम लोग किसका यूज करेंगे, तो हम लोग यूज करेंगे सुपरलेटिव डिग्री का। बात समझ में आ गई। चलिए अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। तो आइए हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन को देखना शुरू करें। देखिए क्या है हमारा क्वेश्चन। सबसे पहले इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Amit has the good command on, यहाँ पे the good command on English, ठीक है, तो गुड कमांड होगा, अच्छा कमांड होगा या बेहतर कमांड होगा या सबसे अच्छा कमांड होगा, ये तीनों में से कोई एक बात हो सकता है। सेंटेंस को आगे पढ़िए। As he was born and brought up in England, चूंकि उसका जो जन्म है और लालन पालन है वो सब कहाँ हुआ है, तो इंग्लैंड में होता है, हुआ है, इंग्लैंड में हुआ है, इसलिए उसका इंग्लिश कैसा होगा, अच्छा होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे better command of, good command over, देखिए कमांड के साथ हम लोग यूज करते हैं ओवर, किसका यूज करते हैं, ओवर का यूज करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, the good command over English. On की जगह हम क्या यूज करेंगे, ओवर का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे किसी भी चीज़ में अच्छा होना, जैसे कोई इंग्लिश में अच्छा है, कोई हिंदी में अच्छा है, किसी का मैथ अच्छा है, किसी का रीजनिंग अच्छा है, वगैरह वगैरह, तो उसके लिए हम लोग प्रेपोजिशन में क्या यूज़ करते हैं? गुड एट। क्या यूज़ करते हैं? Good at. He is good at English, he is good, uh, at reasoning, he is good at math. बात समझ में आ रही है? इस तरीके से हम लोग यूज करते हैं। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बन जाएगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे देखिए कॉम्परेटिव डिग्री का ये भी क्वेश्चन है। The mathema-, the mathematical calculation of this problem is easy than, यहाँ पे देखिए देन का यूज किया गया है, किसका यूज किया गया? Then का यूज किया गया। अब प्रीवियस वन मतलब पहले वाला जो था उससे ये आसान है। अब दो हो गया, पहले वाला और बाद वाला, पहले वाला और बाद वाला दो हो गया, मतलब कॉम्परेटिव हो गया, कॉम्परेटिव हो गया मतलब यहाँ क्या यूज करेंगे? कॉम्परेटिव डिग्री का यूज करेंगे। तो कॉम्परेटिव डिग्री में हम लोग क्या यूज करते हैं? इजी का कॉम्परेटिव क्या बनेगा? ईजियर बनेगा। क्या बनेगा? ईजियर बनेगा। और ईजियर के साथ क्या रहेगा? Then. तो then वाला पार्ट तो करेक्ट है। अब आप देख लीजिए ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? ये रहा option number A, easier. Next आगे बढ़े यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में देखिए, ये आपके सीपीओ मेंस में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ये आपके सीजीएल में भी आ सकता है, सीएचएसएल में भी आ सकता है। Nikhil is more braver than, अब देखिए ब्रेव, ब्रेवर, ब्रेवेस्ट, ब्रेव का ई आर और ई एस टी लगा के कॉम्परेटिव और सुपरलेटिव हम लोग बनाते हैं। अब देखिए ब्रेवर है, ब्रेवर के साथ देन लगा हुआ है, अर्थात ये पार्ट हमारा करेक्ट है। यहाँ पे देखिए ब्रेवर के पहले एडिशनल क्या लग गया? मोर लग गया। तो हमने अभी अभी आपको क्या बताया था, जिसका कॉम्परेटिव ई आर लगाकर बनाते हैं उसके पहले हम लोग मोर का यूज नहीं करते हैं, तो यहाँ पे मोर का यूज हम लोग नहीं करेंगे, मोर को हटा देंगे। इस क्वेश्चन में हम लोग को बताना था कि वो कौन सा सेक्शन है जिसमें ग्रामर की गलती है। तो ग्रामर की गलती कहाँ पे? मोर ब्रेवर देन वाले सेक्शन में, तो हमारा आंसर क्या बना? Option number A. Next आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखें। In 1961 a meteoroid was defined as a solid object moving in interplanetary space of a size considerably smaller than, यहाँ देखिए स्मॉलर देन, स्मॉलर देन का यूज कर लिया गया, छोटा है भाई, स्मॉलर कॉम्परेटिव, स्मॉल का कॉम्परेटिव क्या होता है? स्मॉलर, देन लगा हुआ है, अर्थात ये पार्ट हमारा करेक्ट है। As asteroid and considerably larger, अब देखिए ये लार्जर, लार्जर के साथ यहाँ देन का यूज होगा क्या? नहीं होगा। Then के जगह हम, हम लोग क्या यूज करेंगे? Then का यूज करेंगे। तो जैसे यहाँ पे यूज हुआ था स्मॉलर देन, वैसे यहाँ क्या यूज होगा? लार्जर देन, तो then की जगह then, T H A N, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आते हैं, when bad things happen to good people, जब किसी अच्छे इंसान के साथ कुछ बुरी घटना घटती है, दे बिकेम, तो वो लोग क्या करते हैं भाई? They became dash not worse, तो वो लोग क्या करते हैं अच्छे इंसान का या जितने भी ग्रेट पर्सन हैं जितने भी महान व्यक्ति हुए, ठीक है, इन लोगों ने क्या किया, इनके साथ भी मुसीबत आई थी। मुसीबत या समस्या केवल हमारे आपके साथ नहीं होती, हमारे आपके साथ ही नहीं आती, बल्कि दुनिया के हर इंसान के साथ जो भी धरती पे आया है उसके साथ मुसीबत लगी ही रहेगी। अब एक आम आदमी में और एक बड़े व्यक्ति में, एक ग्रेट पर्सन में क्या डिफरेंस होता है? ग्रेट पर्सन जो है वो अपने मुसीबत को, मुसीबत को झेल के अपने आप को स्ट्रांग बनाता है, और जो आम इंसान होता है वो मुसीबत में टूट जाता है, बिखर जाता है। बात समझ में आई? वो अपने आप को बर्बाद कर लेता है, ठीक है। इसीलिए इंसान को अपना धीरज कभी भी नहीं खोना चाहिए, धैर्य कभी नहीं खोना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए वही सेंस यूज किया गया है, तो ये महान लोग, ये अच्छे लोग क्या करते हैं, उससे अपने आप को मजबूत बनाते हैं। रिलेटेड ऑप्शन ढूंढिए। ऑथेंटिक मतलब जेन्युइन बनाते हैं, अनरियलिस्टिक मतलब जो गैर वास्तविक हो, काल्पनिक हो, ऐसा। आइडियल आदर्शवादी, बेटर, तो वो क्या करते हैं, अपने आप को बेटर बनाते हैं, पहले के तुलना में अच्छा बनाते हैं, न कि आदर्शवादी बनाते हैं। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बेटर। नेक्स्ट ये क्वेश्चन देखिए, the weather is much more warmer. अब देखिए वार्म, वार्मर, वार्मेस्ट, इसके पहले यहाँ मोर का यूज कर लिया गया, मोर का यूज कर लिया गया तो ये पार्ट क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। यहाँ पे मोर को रिमूव कर देंगे, सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये भी देखिए CHSL 2019 का क्वेश्चन था। इसमें क्या करना था, तो इसमें भी हम लोग को एरर वाला सेक्शन बताना था। एरर वाला सेक्शन कौन सा, मोर वार्मर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं, the food, the food in the new eatery is much best than, much best than. अब देखिए यहाँ देन लगा हुआ है, कॉम्परेटिव डिग्री वाला, ये बेस्ट और ये मच। अब इसके लिए हम लोग को क्या करना चाहिए, तो इसके लिए आइए अब हम आपको थोड़ा सा फिर सिखाते चलें। देखिए ये जो डिग्री होता है पॉजिटिव, कॉम्परेटिव और सुपरलेटिव। तो यदि किसी भी डिग्री को एम्फेसाइज करना हो, किसी भी डिग्री को एम्फेसाइज करना हो, बढ़ा चढ़ाकर बताना हो, तो पॉजिटिव डिग्री के पहले हम लोग यूज करते हैं वेरी का। किसका यूज करते हैं, वेरी का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, वेरी का। कॉम्परेटिव के पहले हम लोग किसका यूज करते हैं, तो इसके पहले हम लोग यूज करते हैं मच का। किसका यूज करते हैं, मच का। और सुपरलेटिव डिग्री के पहले ऐसे किसी भी वर्ड का यूज हम लोग नहीं करते हैं। सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम लोग ऐसे किसी भी वर्ड का यूज नहीं करते हैं। जैसे आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं वेरी गुड बॉय, आपने पढ़ा है वेरी गुड बॉय, ठीक है। लेकिन ये जैसे बेटर हो तो बेटर के पहले हम इसको एम्फेसाइज करने के लिए कह सकते हैं मच, मच बेटर ऑप्शन, ठीक है। लेकिन हम very best option, very best candidate, very best boy girl, ऐसा कुछ भी हम नहीं कह सकते। इस बात को आप ठीक से समझिए, ठीक है। चलिए तो अब चलते हैं हम लोग थोड़ा क्वेश्चन की तरफ। आइए देखें क्वेश्चन हमारा क्या था और क्वेश्चन को हम लोग कैसे यहाँ पे सॉल्व करेंगे।
तो इस क्वेश्चन में देखिए सेकंड वाले क्वेश्चन में यहाँ पे देखिए सबसे पहले चर्चा कितने की हो रही है, द फूड मतलब खाना है, ठीक है, इन द न्यू ईटरी मतलब खाने पीने का जो नया सामान है या खाने पीने का जो भी सिस्टम था उसमें कुछ नया चीज़ ऐड कर लिया गया। The one in R K Puram, R K Puram में मतलब कुछ नई चीज़ें ऐड कर ली गई। तो जो पुराने वाली चीज़ें थे उसमें नई चीज़ें ऐड कर ली गई, तो नया वाला या तो पुराने वाले से बेहतर होगा या उससे बुरा होगा, ठीक है। तो नए और पुराने अर्थात यहाँ पे दो प्रकार से इसकी चर्चा की गई है। चूंकि चर्चा दो प्रकार से की गई इसलिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो बेस्ट की जगह यूज़ करेंगे बेटर का। किसका यूज़ करेंगे, बेटर का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो बेटर वाला ऑप्शन इसमें भी एरर हम लोग को बताना था, तो हमारा आंसर क्या बना, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। यहाँ पे देखें इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या करना है, the mind is a tool to achieve dash level of consciousness wisdom and bliss. अब देखिए इसको यदि आप हिंदू अध्यात्म में जाएंगे तो वहाँ पे आपको बताया जाता है ऊर्ध्व कि इंसान का जो माइंडसेट है, जैसे सात चक्र होते हैं, इनके बारे में आपने सुना होगा, मेडिटेशन लोग करते हैं, इससे क्या होता है कि आपके चक्र जागृत होते हैं। चक्र, चक्र के जागृत होने से क्या होता है भाई, तो आपका जो मस्तिष्क है उसका जो थिंकिंग पावर है वो ऊर्ध्वगामी होता है। तो ऊर्ध्व का इंग्लिश में यदि आप ट्रांसलेट करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, वर्टिकल मिलेगा, ठीक है। लेकिन अलग-अलग लैंग्वेज में अलग-अलग तरीके से शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अब संस्कृत में और हिंदी में ऊर्ध्वगामी कह के काम चला लेते हैं, इंग्लिश में उसको वर्टिकल नहीं कहते, उसको कहते हैं हायर लेवल ऑफ कॉन्शसनेस, ठीक है। मेडिटेशन करने से क्या होगा, आपकी, अ, जो थिंकिंग एबिलिटी है वो हायर लेवल पे जाएगी। तो इसके लिए हम लोग एक अलग वर्ड यूज करते हैं हायर। अब देखिए हायर से रिलेटेड ऑप्शन है, है यहाँ पे हमारा आंसर क्या बन गया, option number A higher. Next अगले क्वेश्चन में चलते हैं, it would be more better. ये देखिए फिर बेटर के पहले मोर का यूज करेंगे क्या, नहीं करेंगे। यदि करना ही हो तो हम किसका यूज कर सकते हैं, मच का यूज कर सकते हैं। एरर वाला सेक्शन बताना था, हमारा आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट अब यहाँ पे देखिए he had not taken any coaching in the game but he plays good than. अब देखिए लेकिन वो खेलता है मेनी प्रोफेशनल प्लेयर्स, वो कई प्रोफेशनल प्लेयर्स से अच्छा खेलता है। खेलने की तुलना की जरिए एक प्रोफेशनल प्लेयर की और ये एक न्यू कमर की, ठीक है। दो प्रकार के प्लेयर हैं, एक एक्सपीरियंस्ड है प्रोफेशनल है और दूसरा इनएक्सपीरियंस्ड है। चूंकि चर्चा दो प्रकार के लोगों की हो रही है, दो प्रकार के यहाँ खिलाड़ियों की चर्चा हुई है, दो प्रकार की हुई है, इसलिए हम लोग किसका यूज करेंगे, हम लोग यूज करेंगे कॉम्परेटिव डिग्री का। किसका यूज करेंगे, तो हम लोग यूज करेंगे कॉम्परेटिव डिग्री। कॉम्परेटिव डिग्री बोले तो गुड की जगह क्या हो जाएगा, बेटर हो जाएगा। अब देखिए बेटर का ऑप्शन है क्या, है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the performance of our players is worst than. अब देखिए I had expected, तो जैसा आप सोचे थे उससे भी ज़्यादा खराब, तो आपने सोचा था और जैसा नहीं सोचा था ऐसा हुआ। तो सोचा और बिना सोचा, दो प्रकार के चीज़ों की तुलना हो रही है, दो प्रकार की चर्चा हो रही है, इसलिए यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे कॉम्परेटिव डिग्री का। किसका यूज़ करेंगे? कॉम्परेटिव डिग्री का। तो वर्स्ट की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, इस वर्स्ट की जगह हम लोग यूज़ करेंगे वर्स। वर्स की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, वर्स का। ठीक है, देखिए गुड, बेटर, बेस्ट और सिमिलरली होता है वेल, बेटर, बेस्ट, और इसी तरीके से होता है बैड, वर्स और वर्स्ट। तो बैड का कॉम्परेटिव होता है वर्स और सुपरलेटिव होता है वर्स्ट। ठीक है, तो यहाँ पे सुपरलेटिव का यूज हम लोग नहीं करेंगे। टू सम नेशंस, कुछ राष्ट्रों के लिए, कुछ देशों के लिए, एट सम टाइम, कभी-कभी वॉर इज प्रेफरेबल। देखिए प्रेफर के साथ हम लोग यूज करते हैं टू का, जैसे इन्फेरियर, सुपेरियर, ठीक है, अल्टेरियर, एक्सटीरियर, इनके साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, तो इनके साथ हम लोग यूज करते हैं टू। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे भाई, तो यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे then की जगह टू का। किसका यूज करेंगे, then की जगह टू का यूज करेंगे। ठीक है, और यहाँ पे देखिए it is better to keep one's head in the face of danger than. देखिए यहाँ पे यूज किया गया बेटर का, बेटर के साथ यहाँ पे then की जगह then लिखा हुआ है, तो then को हम किसमें कन्वर्ट करेंगे, then में, T H A N, than में कन्वर्ट करेंगे। Next, Richa is more prettier than her sister. Richa और रीचा के बहन, अर्थात यहाँ पे दो व्यक्तियों की तुलना हो रही है। ये जो प्रेटी होता है, प्रेटी का कॉम्परेटिव बनता है प्रेटियर, सुपरलेटिव बनता है प्रेटीएस्ट। तो चूंकि इसका कॉम्परेटिव होता है ये प्रेटियर, इसलिए इसके पहले यहाँ मोर का यूज हम लोग नहीं करेंगे। और यदि हमें यहाँ पे इम्फेटिक का यूज करना हो, इस प्रेटियर को एम्फेसाइज करना हो, तो इसके पहले हम लोग मोर की जगह किसका यूज करेंगे, हम लोग मोर की जगह यूज करेंगे मच का। किसका यूज करेंगे, मच का यूज करेंगे। ठीक है, अर्थात एरर वाला सेक्शन कौन सा बना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, अब ये देखिए, ये जो सुपरलेटिव डिग्री का कॉन्सेप्ट है, अब सुपरलेटिव डिग्री के वो कौन-कौन से कॉन्सेप्ट हैं जिनसे आपके SSC exam में, आपके SSC CGL और CHSL exam में बार-बार क्वेश्चन पूछा जाता है और आगे भी पूछा जाएगा। आपके इस बार आने वाले एग्जाम में भी क्वेश्चन रहेंगे या रहने की संभावना है। इसकी चर्चा और ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिस पर बेस्ड हम लोग आगे के क्लास में चर्चा करेंगे। तो ऐसे इन सभी मुद्दों पे चर्चा हम लोग करेंगे आगे के क्लास में, अर्थात adjective के अपने नेक्स्ट क्लास में। तो अगले क्लास में हम लोग ढेर सारे ऐसे कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे जैसे आपको पढ़ना होता है, आगे चल के आपको पढ़ना है, जिस पर बेस्ड आपके SSC exam में बार-बार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं कि यदि सेंस एक्सप्रेस हो रहा हो सुपरलेटिव का, बट सेंटेंस को लिखा गया हो, बताया गया हो कॉम्परेटिव डिग्री में, किसमें, If the sentence is written in comparative degree but it expresses the sense of superlative, then we use, then we use. तो ऐसे सिचुएशन को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, तो ऐसे इन सभी इंपॉर्टेंट बातों पे, ऐसे इन सभी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे और आपके adjective ऑफ नंबर से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और भी ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट तथ्यों पे, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एंड रूल्स पे हम लोग चर्चा करेंगे अपने adjective के सेकेंड पार्ट में। ठीक है, तो आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे कंक्लूड करते हैं। Thank you.